पिछले वीडियो में हमने देखा कि हमारा दिमाग एक स्तर पर पैटर्न मैपिंग आधारित इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग सिस्टम है। मानसिक शॉर्टकट यानी heuristics रोज़मर्रा के निर्णय लेने में बहुत सहायक सिद्ध होते हैं, क्योंकि फिर हमें routine decisions लेने में कम दिमाग लगाना पड़ता है, जिसको लोअर कॉग्निटिव लोड कहते हैं। मगर हमारी जो धारणाएँ बचपन से हम में विकसित हुई हैं, जो इन मानसिक शॉर्टकट्स का आधार हैं, वे हमारी सोच पर प्रतिकूल प्रभाव भी डाल सकती हैं, खासकर उन परिस्थितियों में जहां आवश्यकता है अपनी आटोमेटिक थिंकिंग के बदले हम सोच समझकर निर्णय लें। जैसे कई बार जब हम निर्णय लेते हैं तो हमारे निर्णय का आधार होता है जो हमने हाल ही में पढ़ा हो या मुद्दे से संबंधित जो भी सबसे पहला उदाहरण हमारे दिमाग में आए। इसको अवेलेबिलिटी ह्यूरिस्टिक कहते हैं। सोचिए, अगर मीडिया में सारी खबरें एक नए वायरस के बारे में हैं तो हम उस वायरस से बचने के लिए सावधानी बरतनी शुरू कर देते हैं। मगर डायबिटीज़ और कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़, हृदय रोग, जो भारत में बहुत तेज़ी से बढ़ती जानलेवा बीमारियां हैं, इनका नाम सुनकर हम घबराहट नहीं महसूस करते क्योंकि अखबारों में ये हेडलाइन नहीं है। रैशनली देखा जाए तो हमें इन बीमारियों के लिए भी उतनी ही सावधानी रखनी चाहिए जितनी हम वायरस के लिए बरतते हैं। एक और मेंटल शॉर्टकट है loss aversion ह्यूरिस्टिक। हमें नुकसान लाभ से दो गुना खराब लगता है। जैसे कि मान लीजिए आपको साल के आखिर में आपकी परफॉर्मेंस के हिसाब से बोनस मिलता है, पर फिर आपकी कंपनी नियम बदल देती है और कहती है कि बोनस साल के शुरू में दिया जाएगा, मगर अगर परफॉर्मेंस अच्छी नहीं हुई तो आपको बोनस वापस देना पड़ेगा। सोचिए, आपको ज़्यादा बुरा कब लगेगा, साल के आखिर में आपको बोनस नहीं मिला या साल के आखिर में आपसे दिया हुआ बोनस वापस ले लिया गया। भले ही आर्थिक रूप से ये दोनों समान हैं, मगर बोनस लौटाना एक नुकसान की तरह लगता है, इसलिए ज़्यादा कष्ट देता है। प्रसिद्ध लिंडा समस्या मेंटल शॉर्टकट्स आधारित सोच की कमियां दर्शाती है। लिंडा 31 साल की औरत है जो अकेली रहती है, बहुत होशियार है और फिलॉसफी की डिग्री रखती है। जब लिंडा स्टूडेंट थी तो वो भेदभाव और सामाजिक न्याय के मुद्दों से बहुत गहराई से प्रभावित थी और परमाणु विरोधी प्रदर्शनों में भी भाग लेती थी। आपको क्या लगता है, लिंडा बैंक में काम करती है या लिंडा बैंक में काम करती है और साथ ही नारीवादी आंदोलन, फेमिनिस्ट मूवमेंट में भी सक्रिय है?
ज़्यादातर लोग ऑप्शन दो चुनते हैं, जबकि स्टैटिस्टिकली देखा जाए तो लिंडा के बैंकर होने की संभावना लिंडा के बैंकर और नारीवादी आंदोलन में सक्रिय होने की संभावना से कहीं अधिक है। रैशनली सोचा जाए तो आंसर ऑप्शन वन होना चाहिए, क्योंकि ऐसा होने की संभावना कहीं ज़्यादा है। मगर हमारी जो धारणाएँ बनी हुई हैं वो हमें बाध्य करती हैं ऐसा सोचने में कि अगर कोई महिला अपने स्टूडेंट टाइम में भेदभाव और सामाजिक न्याय के मुद्दों से बहुत गहराई से प्रभावित थी और परमाणु विरोधी प्रदर्शनों में भी भाग लेती थी तो वो नारीवादी आंदोलन से तो जुड़ी होगी ही। उम्मीद है कि इन उदाहरणों ने आपको heuristics आधारित सोच की कमियों को दर्शाया होगा। अगले वीडियो में हम देखेंगे मेंटल शॉर्टकट्स के संदर्भ में कैसे कभी-कभी हमें हमारी इंद्रियां भी धोखा दे जाती हैं।